हालो एवरिवन मैसेल्फ कमलेश चौधरी टीम फिजिक्स CLC सीकर आज हम लोग मीड सेशन टैस सीरीज फॉर जेए मेंस 2022 का जो फिजिक्स का फिर्स्ट पिपर है वो डिस्कस कर रहे हैं इसमें डॉपिक्स जो कवर हो रहे हैं वो अपने हैं वेक्टर वन दैमेशनल मोशन एक फोर्स दे रखा है एफ डिनोटेड़ फोर्स एंटीड टाइम तो दैमेंशन ए और बी की बताना है कितना है तो जो फोर्स है वो कुछ इस तरह से गिवन है ए बाइटी प्लस बीटी स्क्वेर तो यहां पर क्या होगा कि सेम डाइमेंशन वाली क्वांटिटीज को ही हम हम एड़ करता है तो जो डीमेंशन एफ का होगा वहिए दामेंशन एबाइटी को होगा सेम डाइमेंशन ब्लीटी स्कुर्ण को तो दायमेंशन ही एकवल करते हैं इसको तो फूर्स का डाइमेंशन हम लिखते है म país प्ल्स लूर्स अर्च की पपावर माइनस वन और सेम डा कि डामेंशनल होने चीए यहां से एका डामेंशन हम कल्कुलेट कर सकते हैं एक पार माइनस वन जाएगा उदर तो प्लस वन हो जाएगा तो प्लस वन हो एड़ करेंगे तो यह गया human M L T minus 1 यह की डामेंशन फों कि एक की डामेंशन के लिए आएपी पर दो एक वेलासिटी एक वेव का जो वाटर सरफेस पे है उसका कुछ एक्वेशन जो है वो बता रखा है कि इस तरह एसे प्रपोर्शनल है लेमडा की पावर अल्फा डेंसिटी की पावर बीटा जी की पावर गामा आगे मेंशन भी किया हुआ कि लेमडा जो वेवलेंथ ह है रो डेन्सिटी है जी कि रेवटेशनल अ Gemeेंटी एक्सलरशन है तो कौन सा रीलेशन क्रेक्ठ होगा तो और यह रह्यामंदा की पावर अल्फा डंसिरी की पावर बीटा एंड रेवडेशनल की पावर की आगमा ऑा कि Dimension बराबर कर दो तो velocity की Dimension है कि अल्टी-1 में इक्वल प्रोपोर्श्ट्र वेलीऊ की Dimension Less Lambda wavelength लेंथ है तो यह आ गया लेंथ की पावर गामा दैंसिटी है मास अपान वाल्यूम वाल्यूम L t-3 पावर बीटा और आगे ग्रेविटेस्टनल एक्सलरेशन है तो जी हो गया हम बोल सकते हैं जी की वैलिउ L t-2 की पावर गामा यह इसकी दाएमेंशन है तो डैमेंशनल ही हम इसको एक्विट कर रहे हैं तो तो I am की पावर का अगर compare करैं डाइब की डाइमेंशन कुपेर कर दो एंक की डामेंशन इदर रही नहीं इसलेंड मेंशन इवल बीटा है इदर T की पावर केवल यही है, minus 2 gamma, अब 2 gamma को compare करोगे तो gamma की value आजाएगी half, gamma half यहाँ पर substitute कर दें, तो alpha की value आजाएगी 1 minus half, half, it means alpha और gamma जो है वो equal है, जबकि beta की value 0, alpha और beta, alpha और gamma equal और beta की value 0, third हो जाएगा, second के बाद next question पर जलते हैं, question number 3, question number 3 में हमें A equals to B plus C given है, और जिनका magnitude है A, B और C का respectively 5, 4 and 3, और angle बताना है A और C की वीच में, A और C की वीच में, तो देखें A और C की वीच में angle निकालने के लिए, या तो angle का formula calculate कर लो, कि resultant का, किसी एक vector की साथ जो angle का formula होता है वो, या फिर दूसरा यह कर सकते हैं कि यहाँ पर इसको A minus C लिख दो, B के बराब, अब A minus C का जो magnitude है, वो हो गया A square plus C square minus 2AC cos theta, जहाँ पर theta क्या है, angle between A and C equals to, मतब रूट आता, इदार लिख दिया B square, तो यह compare करता है, A का magnitude है 5, 25, C का magnitude है 3, square 9, minus twice of 5 into 3, 15, cos theta equals to B square, B का magnitude है 4, square हो गया, 16, यहाँ से, यह आगया, difference ले लो, 16 अगर इस में से जाएगा 25 में से, तो बच जाएगा 9 और 9, 18, तो उदर आगया 18, और इस साइड आगया 2 into 15, cos theta, तो cancel कर दो, 9, 3 से यह cancel कर दो, 3 और 5, तो 3 और 5, तो 3 और 5 equals to cos theta, it means theta equals to cos inverse 3 और 5, तो यह यहाँ पर angle है, A और C vector के बीच में, cos inverse 3 और 5, first option अपना correct पूज़ जाए, third के बाद next question number 4, 4 में angle between A cross B and B cross A, तो A cross B और B cross A, जब cross protect करते हैं, तो A cross B, जो है, वो minus times B cross A होता है, इसका मनलब दोनों का जो magnitude है, वो तो equal है, direction wise opposite होता है, तो A cross B और B cross और दूसरे के opposite, तो angle कितना होगे, opposite होने की वैसे, 180 degree, pi का angle इनकी बीच में है, next question number 5, 5 में एक travel, एक truck जो है, वो travel कर रहा है, नॉर्थ में 50 km पर आर से, और उसने west में turn लिया है, और same speed है, तो change in velocity पूछा होए, कितना होगा, तो देखें, पहले वो जा रहा है, नॉर्थ में, velocity है 50, north upward लेते हैं, तो जो west होगा, वो इससाइड ले रहे होते हैं, तो बाद की velocity जो है, वो west में है, वो ही 50 km पर आर रहा है, velocity एक vector quantity है, तो velocity में change हम लिख सकते हैं, V final minus V initial, ठीक, तो अगर हमें difference लेना है, तो वेक्टर में, तो V final तो इस direction में है, initial का negative, एड़ कर दूँ, तो initial upward है, negative मतलब downward, यह इसमें add कर दिया, initial का negative, तो resultant क्या आगया, यह आगया, तो यह direction कौन सी होगी, यह west है, और यह south है, दोनो magnitude बराबर है, 50-50, तो यह resultant आजाएगा 50 root 2, तो 50 root 2 exact mid में से आजाएगा यह, तो यह southwest direction हम बोल सकते हैं, 50 root 2, southwest direction में, यह velocity में change की direction है, question number 5 होगया, 6, 6 में relation बता रखा है, distance x और time t में, जो कुछ इस तरह से है कि t equals to, alpha x square plus beta x, हमें क्या calculate करना, retardation बताना इसका, मतलब acceleration calculate करना है, बस result ही आना चाहिए कि acceleration और velocity की direction opposite होनी चाहिए, या minus sign लगा देंगे extra, तो यह जो time है, इस पूरे को differentiate कर रहा हूँ, मैं सबसे पहले, पूरी equation को हमें वैसे तो x को differentiate करना चाहिए, दो बार, लेकिन पूरी equation को differentiate कर देता है, क्योंकि x individual नहीं exist कर रहा, तो t का, one differentiation, x square का 2x, साथ में dx by dt बनेगा, जिसको मैंने velocity लिख दिया, प्लस बीटा, x का differentiation with respect to time, यह भी dx by dt बनेगा, वेलासिटी, तो यहां से velocity का term calculate हो गया, 1 by 2 alpha x प्लस बीटा, वेलासिटी common लिया था, बागी को डिवाइड़ी किया, वेलासिटी को further differentiate करते हैं, acceleration के लिए, तो dv by dt, तो इसको पर लेजाओ, पावर माइनस 1 बोल दो, पावर माइनस 1 है, तो differentiation क्या होगा, पावर आगे multiply करती, माइनस 1, और जिलिखावा है, उसकी पावर एक और, कम करती, माइनस 2, लेकिन ये तो हमने x लिखावा है, with respect to time differentiate किया, तो अंदर वाले term का further differentiation करना है, chain rule से, 2 alpha constant, x का differentiation dx by dt, with respect to time, जो velocity है, dx by dt, बीटा constant है, 0 आजाएगा, तो ये इसका differentiation आया, मतलब acceleration की value आगई, अब इस वाले term को देखोगे, तो ये minus 1 लिखावा है, velocity, इसकी पावर minus 1 मतलब velocity, और इसकी पावर minus 2 मतलब velocity का square है, तो ये minus, velocity का square, एक और velocity, velocity का cube, साथ में एक है 2 alpha, ठीक, अब acceleration negative of ये value है, अब velocity का cube है, इसका मतलब जो velocity का अगर sign negative है, तो ये overall term negative आएगा, इतना term, या फिर velocity का sign अगर positive है तो ये term positive आजाएगा, तो यहाँ पर हम बोजकते हैं कि जो negative sign है, ये हमेशा बता रहा है कि velocity की आपोजिटिटिए acceleration, तो इसका मतलब इसका जो retardation है, उसकी value positive sign के साथ 2 alpha V cube बजाएगा, 2 alpha V cube, यह हो जाएगा, question number 6, के बाद question number 7, 7 में particle जो है, वो मू कर रहा है, एक curve पर Y plus X square by 2 के positive branch में, और जिसमें X जो है, वो कुछ T square by 2 दे रखा है, जहां X और T जो है, वो measure कर रहे है, meter में, X और Y, और T second में measure कर रहे है, तो 2 second पर इसकी velocity कितनी होगी, तो देखते हैं, position को differentiate करते हैं, तो velocity आ जाएगा, यह curve जिस curve पर मू कर रहा, वो एक तरह से parabolic है, positive आप में मू कर रहा है, X और Y, positive branch, तो X वाले term को differentiate किया, X ही रहा, तो differentiate किया, velocity न X आ जाएगा, T square का differentiation 2T, divide by 2 है, तो cancel होगी है, T की value 2 रखी, तो यह 2 meter पर सकी, X में velocity तो 2 है, Y में velocity calculate करने के लिए, Y वाले term को differentiate करें, लेकिन आप एक स्क्वार है, X substitute कर दो, Y equals 2 है, X square, X square होगी है, T की power 4 by 2, 4, T की power 4 by 4, X square by 2 है, ठीक, इस term को differentiate किया, तो velocity न Y आ जाएगा, T की power 4 का differentiation 4 आगे, T cube, divide by 4 into 2, cancel हो गया, T की value 2 second पर पूछा है, तो 2 रखो गे, 2 की power 3, divide by 2, तो एक 2 cancel कर दो, 2 की power 2, 4 meter per second, X में य में velocity आ गई, तो X में velocity I cap, Y velocity J cap, यह और रहल इसकी velocity है, ठीक है, तो velocity हो गया, 2 I plus 4 J, 4th option हो जाएगा, 7 के बाद, next question number 8, question number 8 में, यह बोल रखा है कि, एक object जो है, उसको project किया है, upward किसी velocity, 4.9 meter per second से, ground पर कितने time के बाद, approximately collide हो जाएगा, तो देखें, upward थो किया, ground पर अगर वापस आना है, इसका मतलब, इसका displacement, all all कितना हो गया, 0, displacement की value 0, from displacement के लिए equation लेक सकते है, S equals to, UT plus half AT square, displacement 0 करना है, initial velocity 4.9 है, upward positive लेलते है, upward direction, positive लेली, downward negative, gravitational acceleration downward, G की value 9.8, और downward इसलिए acceleration हो गया, minus 9.8 T square, अब यहाँ पर 4.9 T common लेलो, क्योंकि यह भी 4.9 है, यह भी divide होने के बाद, 4.9 आएगा, बागी रहागिया, 1 minus T, equals to 0, यहाँ पर T के दो solutions आगे, T equals to 0, वो बता रहा है, initial position, तब भी displacement 0 था, तूसरा बता रहा है, T equals to 1 second, तो T equals to 1 second पर यह दुबारा ग्राउंड पर आ रहा होगा, तो दुबारा ग्राउंड पर आने का टाइम हो गया, question number 8 के बाद, next question number 9, एक body को project किया है, vertically upward ground से, और air resistance जो है, उसको consider करना है, अगर यह बोल रखा है, कि T1 टाइम लग रहा है, उसको upward जाने में, और जबकि T2 टाइम लग रहा है, वापस ground पर आने में, तो जब यह upward जा रहा होगा, तो gravity, downward gravitational force बोल्ग, एर resistance भी downward, तो net force downward mg से जादा है, तो all acceleration जो downward होगा, वो greater than g होगा, समझ मैं, जब यह downward motion में होगा, यह upward motion में है, downward motion में होगा, तो downward तो mg लगेगा, एर resistance अपवर्ड लगना है, तो इस वाली condition में, downward mg, upward air resistance, तो अब जो net force हो, mg से कम होगा, क्योंकि mg माइनस है, force अगर कम होगा, तो हम बो सकते हैं, कि net force mg से कम, acceleration g से कम, यह हो जाएगा, इसको situation को, वन बोल देते हैं, यह तू, तो इसका मतलब, जाते ताइम पर acceleration, जादा है, आते ताइम पर acceleration, कम है, जाना तो same height, जितना height पर जाएगा, उतना height से वापस भी आएगा, तो displacement, same है, दोनोई condition में, अब displacement को, यूज करते हैं लिख दो, इसमें final velocity 0 है, इसलिए मैं equation यूज कर रहा हूँ, s equals to vt minus half a t square, यह भी यूज कर सकते हैं, यह Newton second equation को, second और first को mix करके, हम बोल सकते हैं, s equals to vt minus half a t square, final velocity 0 है, तो इसलिए जो displacement है, वो same है, half acceleration जो आगया, वो a1 t square, तो जो t1 की value है, वो आगई 2s by a1, का root, इतना time इसको लगना है, यहाँ पर, आप a1 की value से compare करेंगे, जो g से ज़्यादा है, अब यहाँ भी ऐसे लगदो, उपर से आ रहा है, नीचे तक initial velocity 0 है, यहाँ पर इस motion की according, तो s equals to ut plus half a t square, sorry, a t square, u0, यहाँ पर v0 था, negative sign वो direction की according, अपने आप adjust हो जाएगा, तो s, 2s, divide by acceleration, यह a2 का root, यह time लगा t2, आप देखें, acceleration a2 कम है, जी से कम तो उससे तो कम होई गया, तो अगर acceleration कम है, तो जो time है, वो ज्यादा लगना है, तो t2 time जो है, वो greater लगेगा, with respect to t1, यह दूसरा यह भी बोल सकते हो, कि जाते time पर acceleration ज्यादा है, बहुत जल्दी, velocity में change होगा, acceleration ज्यादा, जल्दी maximum height अटेंड करेगा, वापस जब आ रहा होगा, acceleration कम है, तो थोड़ा slowly आएगा, slowly आएगा, तो हम बोल सकते हैं, आते time पर time ज्यादा लग रहा होगा, तो इसके basis पर यह हो गया, कि t1 जो है, जाते time पर time कम लगना, आते time पर ज्यादा होगा, third option सही हो जाएगा, next question number 10 पर आते हैं, 10 में, vx graph जो है, वो given है, ax graph उससे हमें draw करना है, तो देखें, vx graph से, ax graph कोई slope जो है, वो तो dv by dx होता है, slope से हम acceleration को relate नहीं कर पाएंगे, वो dv by dt होता है, तो relate कर देखें, vdv by dx होता है, अगर उससे सोच सकते हो, तो उससे try कर सकते हैं, दूसरा यहाँ पर area अगर निकालेंगे, तो area बताएगा, vdx, वो भी कुछ नहीं represent कर रहा होता है, यहाँ पर, तो हम क्या करें, एक बार equation से ही देखते हैं, equation के according किस तरह का relation देखेंगा, तो देखें, यहाँ पर linear relation है, तो v equals to, next भी तो उता है, v equals to linear relation था, तो v equals to mx plus c हो गया, कुछ इस तरह से relation है, v और x के बीच में, जहाँ पर slope जो है, वो negative है, और जो y axis पर intersection है, वो positive है, तो slope जो है, इस term को हम negative लेंगे, consider करेंगे, और यह term positive consider करेंगे, final जो भी result आएगा, इससे compare करेंगे, differentiate कर दता है, with respect to, याद v dv by dx ही लिख दू, acceleration के लिए, तो v, यह term आएगा, mx plus c, dv by dx, with respect to, differentiate करेंगे, कि वल m का term बचेगा, m, तो इसका मतलब acceleration जो आगया, वो आगया, m square x plus c into m, ठीक है, अब इस से compare करेंगे, तो m चाहे negative रहा हो, लेकिन square का term तो positive हो गया, और अब acceleration और x की बीच में linear relation है, इसका slope जो है, वो positive है, और जो c है, वो positive था, लेकिन ये m की value negative होने की वैसे, और all क्या हो गया, negative, y intersection negative होना चीए, slope positive होना चीए, इस सरह का relation हो, तो y intersection negative हो, slope positive हो, तो ऐसा कुछ graph दिख रहा है, तो acceleration और x की बीच में ये graph होना चीए, तो देखते हैं, तो ये graph हमें मिल रहा है, first के, according की, वो first यह है, तो first अपना correct हो जाए जाए, 10 के बाद next question number 11, 11 में, एक body जिसका mass 40 kg है, और ये vertically लटकाया हुआ है, sorry, branch of tree से, boy है, sorry, एक boy जिसका mass 40 kg है, उसको वो जो है, वो लटक रहा है, किसी tree की horizontal branch से, tension in his arm minimum when the angle between the arms, tension minimum कब होगा, तो जैसे वो लटक रहा है, तो situation को जिससरा जब होज़कते हैं, कि जैसे string, दो string से एक mass को attach करते हैं, ठीक है, अगर ये strings किसी angle पर होंगी, angle लेलते हैं, कुछ theta, तो downward हो गया mg, tension symmetric लिया तो same होगा, तो यहाँ पर आगया t cos theta, या t cos theta, 2t cos theta एक बाश्टू, mg, इसका मतलब जो t है, वो कितना हो गया, mg by 2 cos theta, अब यह जो t की value है, यह minimum चीए, तो for t minimum, denominator वाली maximum value, तो cos theta कितना हो जाना चीए, 1, cos theta 1 मतलब theta equals to 0 degree, it means उसकी arms, अगर बिल्कुल parallel होंगी, उनकी वीच में अंगल 0 होगा, तो उसके arms में tension force, कम feel होगा, तो कहीं जाएकर लटकर होंगे, तो बिल्कुल vertically, तोनों arm सोनी चीए, तब tension कम होगा, next 11 के बाद question number 12, 12 में एक string है, जिसकी length L, mass M है, horizontal double पे है, तो force F apply किया, इसके एक end पे, तो tension is string at a distance X from the end, at which the force is applied, जो force लगाया है जिस end पे, उससे X distance पे हमें बताना है, कि इसके अंदर tension force कितना होगा, तो question कुछ इस तरह से है, कि ये string, इसके एक end पे F force लगाया, और इस end से existence पर, हमें tension force पूछा होगा, mass M है, length L है, तो देखिए tension अगर कहीं पे भी calculate करना हो, वहां से break कर दो, यहां से break किया, दोनों में से कोई से part का diagram बना सकता है, पीछे वाले part का diagram बना दिया है, यह दोनों का बनाने का जरवत पड़ सकता है, तो पीछे वाले part पे force लगा, आगे कियों tension force, ठीक है, tension force लगा, और यह जो tension force है, यह tension force बहुत सकता हूँ, अगर इसका acceleration A है, तो horizontal में net force equals to उस part का mass, अगर M और A calculate हो गया तो बता सकते हैं, अब इस पे देखें, इस पूरे part पे horizontal में force F है, तो इस लिए इस वाले part से हम बोल सकते हैं, कि acceleration equals to force by mass, और इसका mass कितना बोल सकते हैं, mass बोल सकता हूँ, total mass M है, जब length L है, तो X part का mass हो गया M by L into L, X, uniform है, तो इस तरह से mass बोल सकते हैं, तो tension force की value आगे T equals to M by L, X, acceleration F by M, M cancel हो गया, sorry, इस part की जो length है वो L minus X, तो यहां पर यह value हो गई, L minus X into acceleration F by M, M का term cancel हो गया, तो tension force की value हो आगे, F L minus X divided by L, इतना tension force आजाएगा, उस existence वाले point पर, इस वाले point पर, तो यह हो गया, third option correct हो गया, 12 की बाद next question पर चलते हैं, 13 पर, 13 में, एक system दिया हुआ है, pulley frictionless है, और जो string है, massless है, और M1 empty equal नहीं है, तो force on pulley, due to lower string, तो pulley पर जो lower string है, उसकी वैसे force कितना लग रहा होगा, वो calculate करना है, वैसे तो net force जीरो है, अपर string की वैसे, पुछा तो वो calculate करते, मास इसका given नहीं है, कि massless है क्या है, string massless बोल रखा है, तो वो ही है, नीचे वाले string में, जो tension force होगा, उसको use करते है, तो इस वाले string में, जो tension force होता है, वो कितना आता है, 2 M1 M2, divided by, M1 plus M2 into G, यह tension force है string में, और इस पुली पे डाउनवर्ड जो string है, वो tension force, net force जो लगा रही हो, वो 2T की बराबर लगा रही है, तो 2T से compare करना है, और किस से compare करना है, सबको M1 plus M2 G से compare करना है, तो 2T देखें, 2T की value हो गई 4 M1 M2, next पिजलता है एक बार, divided by M1 plus M2 G, इसको compare करना है, हमें M1 plus M2 से, ठीक है, compare करना है, तो एक बार बीच में sign छोड़ता है, इधर लेकि जाता है, और सौरी G से, इसको इधर लेकिए गया, इधर रह गया M1 M2 4 ताइम्स, और इधर हो गया M1 plus M2 का, whole square, square भी दे ले जाओ, 2 को इधर ले ले ओ, तो यह हो गया M1 M2 का root, और इधर हो गया M1 plus M2 by 2, इस तरह का relation आया, अब मैं बता है कि यह है, arithmetic mean, M1 plus M2 by 2, यह है इनका geometric mean, तो AM, GM से greater होता है, तो यहाँ पर यह relation कुछ इस तरह का आजा, means, यहाँ पर यह relation, इसका मतलब यह होगा, कि M1 plus M2 G से जो downward force रोटल लगावा है, इस पर वो कम है, तो इसके according अपना option हो जाएगा, less than M1 plus M2 G, यह हो जाएगा, तो question number 13 में, first correct है, next question पर चलते हैं, question number 14, 14 मे, 14 में एक uniform rope है, और इसकी length L, एक table पर है, coefficient of friction Mu है, तो maximum length L1, जो उसके उपर से रख सकते हैं, एज पर, ताकि यह slide ना हो, slide ना होने के लिए, maximum length कितने ही रख सकते हैं, तो table के उपर रखा वाए, यह कुछ, rope या chain बोल दो, एक table पर, अब यह कितना part इसका, इधर लटका सकते हैं, ताकि यह balance रहे, उसके हम बोल सकते हैं, कि यहाँ पर जो friction force है, को जो भी downward force लग रहा है, उसको balance कर रहा होगा, और friction force, maximum कितना लग सकता है, Mu mg, तो just limiting condition में, यह आ रहा होगा, just limiting condition, maximum कितना weight, balance कर सकता है, जब तक यह maximum नहीं लग जाए, तब तक balance करेगा, इस से ज़्यादा लग नहीं सकता, slip हो जाएगा, तो यह situation हो गई, Mu 1 या Mu, M1 G equals to M2 G, कौन से बार्ट की length पूछी है, L1 length, जो इस से लटकायव है वो, L1 length उसको बुलाव है, इस बार्ट की length L1 बोली है, यह तो इसको एक बार M2 लेज़ते हैं, इसको M1 लेज़ते हैं, यह M1 है, और यह M2 है, तो M1 लिख सकता हूँ, total mass upon total length, into इस वाले पार्ट की length L1 G, Mu, M2 क्या बोज़कता हूँ, total mass upon total length, into इस पार्ट की length, total length में इसे L1 अटा दो, ठीक है, into G है, तो Mu, M by L, L minus X into G, यह L1, आप cancel हो जाएंगे, M by L G, तो यहां से आगया, Mu L minus Mu L1, equals to L1, बागी term cancel होगे थे, तो L1 का term पूछावाय है, तो Mu L, divide by, इदर से Mu common लेएंगे, Mu plus 1 रे जाएगा, L1 में, तो यह वाला part आगया, मतलब इतना अगर length है, इदर वाले part में, maximum, तो यह balance रे जाएगा, तो इसके according, third answer अपना correct हो जाएगा, 14 के बाद, next question पे चलें, 15 पे, 15 में, upper half, एक inclined plane का जो है, वो, perfectly smooth है, 5 अंगल का inclination था, और, जो lower half है, वो rough है, तो बोडी स्टार्ट कर रही है, रेस्ट से, टॉप से, और रेस्ट में आ गया, नीचे बॉटम पे आते आते, तो कोफिशिंट अफ्रिक्शन, लोवर हाफ का कितना होगा, तो देखें, अपर हाफ वाले part में, फ्रिक्शन है नी, लोवर हाफ में पार्ट में फ्रिक्शन है, और नीचे आते आते हैं, अगर रेस्ट में आ रहा है, तो मैं वर्क एनजी ठेओर में यूज कर लें फिर यहां पर, तो यह डिस्ट से, इस वाले डिस्ट से में आएगा, आफ आफ है, तो इस वाले डिस्ट से पे जब ब्लॉक मू करेगा, पीछे की और फिक्शन फोर्स लागेगा, मू एन ये मजी एक बार इदर बना लोते हैं, डाउनवर्ड अमजी, इदर नॉर्मल, अमजी के इदर कॉम्पेंट आगे, अमजी कॉस सीटा, इदर कॉम्पेंट आजाएगा, अमजी साइन थीटा, पीछे फ्रिक्शन फोर्स आजाएगा, स्टेटिक, स्वरी, काइनेटिक मू कर रहा है तो, और काइनेटिक फ्रिक्शन की वैल्यू जो आजाएगी, वो आजाएगी मू एन की बराबर, और नॉर्मल यहां से कल्कलेट करोगे, तो यह आगया, यहां से यहां तक लानने में, यहां पर वेलास्री जीरो है, फाइनल वेलास्री भी जीरो है, तो हम वो सकते हैं, वर्क एनजी थे और हम से टूटल वर्क दन यहां से यहां तक लानने में, चेंज इन काइनटिक एनरजी जो जीरो है, तो टूटल व्रकदन में व्डडन वार्डन ग्राविटी वन्टन वार्ग बाइफ्रेकशन से को एक वाइट वाइश पूरे मोशन की डाइम पर नॉर्मल पर परेंडिगूलर की विए जीरू है कि वागडन बाइगरेविटी यह दो एम घ्राविटी सीधा यह बोलतों कि इंक्लीड के या लौग ओट का जो और रहा है पर्पेंडिनर वाला थो गरेगा यह वाला जाएगा mg sin theta into displacement 2s mg sin theta force into displacement 2s work done by gravity work done by friction यहां से आ रहा है half part में as resistance cover कर रहा है friction को वैलिए यह है friction or displacement opposite minus mu mg cos theta into s minus force or displacement opposite force or displacement opposite अब यह total work done changing energy के बाराबर जो 0 हो रहा है शुरुआत में रेस्ट में बॉटम पर भी रेस्ट में अब यहां से mg s cancel हो जाएगा तो यह आगया 2 sin theta minus इदर लेगा है यह आगया mu cos theta पुछा हुआ है mu का वैली तो मु का वैली हो गया 2 sin theta 1 cos theta 10 theta मु का वैली तू 10 theta अगर होगा 5 दे रखा है तो 5 के डर में आ जाएगा तो 2 10 5 अगर होगा तो यह नीचे आते आते बॉटम पर रेस्ट में आ जाएगा तो 2 10 5 के बराबर option हो जाएगा अपना first तो next question पर चलते है question no.16 इसमें बोल रखा है कि work done when a force f i plus 2 j plus 3 k newton act कर रहा है किसी particle पर जो इसको r1 से r2 तक ले जा रहा है तो इसका work done कितना होगा तो देखे force जो है वो constant constant force है तो work हम लिख सकते है w equals to f dot s और अगर positions given है तो displacement होता है final position minus initial position यह करना है तो यहां पर positions का difference ले ले देते है final position r2 तक ले जाना है तो i में तो 0 आ गया force लेकर देते पहले i plus 2 j plus 3 k dot displacement तो final difference आ जाएगा यह x में 0 i cap y में आ जाएगा minus j और minus of minus j difference ले रहे है तो 2 j आ जाएगा minus का और k में plus 2 minus 1 difference ले रहे है इसलिए आ जाएगा plus k करते है अब dot करते है i dot i 0 मतलब i dot i 1 था लेकिन term multiply 0 किया और जे वाला डर्म आ गया minus 4 और के वाला डर्म आ गया plus 3 इतमेंस जो वर्क आ गया वह आ गया minus 1 जूल के बरापर माइनस वन जूल इसमें वर्क आ जाए सेकंड 16 में 16 के बाद next question number 17 17 में एक spring force है और उसका value है 10 newton per meter initially stretch किया हुआ है 0.2 meter और change in stretch to 0.25 meter then increase in potential energy stretch में change कर दिया 0.25 meter sorry stretch जो था वो 0.25 meter कर दिया तो इसमें बताना है कि कितना change in potential energy होगा तो देखें तो potential energy हम spring potential energy लिख सकते हाफ के x square और change in potential energy होगा वो लिख रहे हैं तो final position minus half k x initial square तो half तो common लिया k common लिया 10 x meter में ही है तो point हिटा के बहले स्क्वेर कर लेते हैं 2 का स्क्वेर 4 final 25 का स्क्वेर 625 10 x bar minus 4 और initial है 2 square 4 into 10 x bar 0.1 था square किया minus 2 यह 4 में convert कर दो 400 कर दो 400 into 10 x bar minus 4 तो यह आगया 10 by 2 और यह difference आगया 225 तो यह ratio into 10 x bar minus 4 तो minus 3 रह जाए गया तो यह आगया 1, 1, 2, 0.5 और minus 3 तो 1, 2, 3, 0.1 यह value आगया इतना तो चेंज इन potential energy कितना आगया जीरो पॉइंट अप्रोक्सिमेट 0.1 के आगया यह इसमें चेंज इन आगया यहां से release किया तो maximum kinetic energy कब होगी जब potential energy सबसे कम होगी एनर्जी कंदर रिशन से बूल सकते हैं तो सबसे नीचे वाले पॉइंट पर आएगा तो potential energy कम होगी gravitational तो kinetic energy maximum maximum कितनी हो गई जितनी पहले potential energy यह लिख सकता है यह length L है तो यह L cos theta यह total L था total L था है तो यह difference बोल सकते हैं तो वहां से महां तक आने पर यह तो वर्क इंजी थुरन लगाता हो यह potential energy में चेंज लिख दो work done by gravity लिख दे अगर M G H H तो यह आ जाएगा L minus L cos इसमें टोटल वर्क दन इको सुच इंजीन का इनर्जी फाइनली का इनर्जी के माइनस इनिशल जीरो तो पुछाए कि maximum kinetic energy कितनी है तो यह maximum kinetic energy को तर्मा जो जाएगा थर्ड को इसके बाद कोशन नमबर 19 19 में एक ब्लॉक को पुल कर रहे हैं कॉंसेंट फोर्स से कॉंसेंट और जॉन्टल फोर्स से स्मूज सर्फेस पर वग्डन बाय वग्डन ऑन दे ब्लॉक आज फंक्शन आफ स्पीड एक्वार ब्लॉक तो वर्क डन का हमें स्पीड के साथ ग्राफ करना है किस तरह से होगा है हुं कि हैं क्या बोल सकते हैं इस पर जो भी फॉर्स अगरा उसका टोटल और यूठ और यू कोई वर्क नहीं होगा ग्रैविटी क्यों होगा कि नैंटीन के बाद नेक्स्ट कोशन नमबर 20 में कार 800 kg का जो है वो कॉंस्टेंट एक्सेलरेशन से मुग कर रहा है 1.5 मीटर पर सेकेंड स्क्वेर स्टेट रोड कॉंस्टेंट रिस्ट्री फोर्स जो है वो भी लग रहा है 72 न्यूटन का और इसकी स्पीड जो है वो 72 किलोम परडेट करें उसमें पौनकून से फोर्सेज होंगे कुछ जो है वो इंटर्नल वो कुछ एनरजी एनरजी दिर्ए आंप यह कर रहा होगा वो और यह नहीं होती है जब मुह घरी होती है तो जो फ्रेक्शन स्टेटिक है उसका भी वाण नहीं होगा तो टो टो टोटल यह आप अब सम को हमें पूछा वह रेट कि से वर कर रहा है तो मैं इसको दिफ्रेंशीट कर rhahu perspective time differentiate करने पर यह अगया कि से बर रहन हो रहा है और आगे क्या «देच्ट की अगर मुथ कर रही है तो या तो इस पीछे क्यों लगेगा मैं य। तो तो दिस्प्लेस्मेंट आगे फोर्स पीछे तो नेगटिव आएगा और डीवी बाइडीटी पावर भी बोज़कता हूं उसको फोर्स की तो मैं बोज़कता हूं इसको एफ डॉट बी की बारता है कि कानेटिक एनरजी रेट चेंज अफ कानेटिक एनरजी आगया हाफ एम व स्क्वेर कि उसको डिफ्रेंशेट कर रहे है विद रिस्पेक्ट्टू टाइम तो इससे आ जाएगा एक तो वो टर्म जिसको पी दैश बोल देता हूं अभी के लिए के लिए यह फोर्स और वेलासिटी अपोजिट है तो इसलिए माइनस लिख दिया फोर्स है 72 न्यूटन यह 1000 बाइ 3 3600 लिख दो 18 से यह 4 ताइमस 20 मेंटर पर सेक्टिस की वेलासिटी लिख दिया 20 और इधर वाला टर्म आ गया डिफ्रेंशेट गया वी स्क्वेर को तो 2 कैंसल हो गया mv एक dv by dt, m है 800, v 20 आएगा, एक m आएगा, v आएगा, एक dv by dt आएगा मतब acceleration हो गया dv by dt जो है 1.5 पावर जो इंजन इसको दिलिवर कर रहा है वा आगया 3 24000 माइनस का इधर प्लस 441440 तो यह आगया 25, sorry 25440 वाट के बार कर रहा है तो इतनी पावर इंजन डिलिवर कर रहा है इसको तो यह हो जाएगा फिर्स पाड़ ठीक है, नेक्स कोशन मा 21 या नेक्स सेक्शन का, सेक्शन डी का फिर्स्ट कोश्चन, सेक्शन डी की अंदर निमेरिकल वेल्यू में ही आंसर अपना आना ह जिरो टू 99 तक तो इसमें कोशन में बोल रखा है कि एक बोट जो है उसकी स्पीड है 5 किलोमेटर पर आर स्टिल वाटर में और यह क्रॉस कर रहा है एक किलोमेटर विर्थ की एक रिवर को शॉर्टेस पॉसिबल पाप से और 15 मिनिट में इसने क्रॉस कर लिया, तो स्पीड स्पीड ऑफ वाटर बताना है कितना है, तो अगर रिवर फ्लो के केस में, रिवर अगर इस डारेक्शन में फ्लो हो रही है किसी वेलास्टी वी से और अगर इसको बिल्कुल अपोजिट पॉइंट पर पहुंचना है, शॉर्टेस पाथ बोल दो यहां से यहां तक जितना रिवर आगे फ्लो करवा के लिए जारी उतना केंसल आउट कर दे और दूसरा कॉम्पनेंट इसको क्रॉस कर वाए उपर की और ठीक है, अब वेलास्टी ओवर आल तो फाइब बोल रखी है और इस आरक्शन में जो कवर कर रहा है वन किलोमेटर डिससेंस, वो ट्रे 15 मिनिट के अंदर और दिससेंस 1 किलोमेटर तो टाइम दे रखा है वेलास्टी यू कॉस यू साइन थेटा, रिक्वस्ट वागिया 1 by 15 मिनिट को में 1 by 4 किलोमेटर बोल सकता हूं, 1 by 4, तो ये आंसर आ जाएगा 4 किलोमेटर पर आर, तो ये वाली वेलास्टी इसकी 4 किलोम component इधर वाला component में क्या बूल सकता हूं next page बेसलता है कि दोनों component का square vertical component का square प्लस horizontal component का square और इसका horizontal component इसकी velocity की पराबर है तब ही सीधा जाएगा तो horizontal component का square equals to overall velocity 5 का square तो V square equals to आगया 25-16 9 V की value आ जाएगी 3 km पराब अब river की जो velocity है वो है 3 km पराब तो first answer आ जाएगा अपना 3 second में कितना time लगेगा एक कार को रोकने में है रोकने में 20 meter per second इसकी velocity है और brake लगाते टाइम पर uniform retardation है उसका uniform acceleration है negative होगी है वो retardation है 5 meter per second square तो कितना time लगेगा final velocity 0 time पूछावा है इसलिए हम लिख सकते हैं V equals to U plus 80 finally velocity 0 initial velocity 20 acceleration है minus 5 time पूछावा है तो T की value आ गई यहां से फोर सेकिंड की तो फोर सेकिंड की अवल इसको time लगेगा रुखने में पूछा था answer 4 हो जाए थर्ड एक मैंने थो किया एक स्टोन को 80 meter से एक मैं जो है करेगा कि जब यह 45 पर थो कर रहा हूं 45 पर थो किया तो यह है एक टी मिटर है तो यह बुछावा है कि इस ही टाइम पर यह maximum कितने हाइट तक राइज होगा कितने हाइट तक राइज होगा तो यह हाइट के लिए क्या कर सकता है पॉर्मला क्या है आर एक वस्टू फोर एच पॉर्ट थीटा के बराबर ठीक है तो यहां पर थीटा की वैली तो 45 है यह तो वन हो गया आर रेंज है 80 बाइफोर यह की वैलिव आजागी मैग्जिम हाइट की तो मैग्जिम हाइट है इसकी 20 मीटर है तो 20 मीटर मैग्जिम हाइट तक यह जा रहा होगा तो नेक्स्ट कोश्चन पर आते हैं कुश्चन नम्मर फूर फोर में मास है 30 केजी का और उसको 210 नूटन से पुल कर रहे हैं और इंस्टेंट पर जो 15 केजी है जो पीछे स्प्रिंग से कनेक्टेड है उसका एक्सेलरेशन 6 है तो एक्सेलरेशन 30 केजी कितना होगा तो देखें पूरे सिस्टम पर हम एक साथ इस तरह से लेख सकता है कि एनat horizontal force equal to mass정 situation हुआ लगए तो अलग लगए हora है तो अलगली है तो इंडिविछियर भी लिखतें नेट force equal to MA net force equal to MA दोनों को ADD करतेगा तो नेठेनल forces cancel out हो जाते यह equation बस थी तो net force इन पर है 210, mass into acceleration 30 का mass into 30 वाले का acceleration, 15 वाले का mass और 15 का acceleration यह हो गया, तो इसके basis पर यह आ गया A की value 210 minus 90 equals to 30 तो A की value आ गई 120 यहां से उसका difference आ है 120 by 30 तो acceleration की value आ गई 4 meter per seconds यह इसका acceleration ठीक है, next, next question में ए ब्लॉक है 6 kg का जिसको 24 newton के force से पुल कर रहे है, coefficient of friction between the block and surface is 0.6, friction force कितना act कर रहा है ब्लॉक पर बूच तो देखें, यहां पर हो सकता है, friction static हो, हो सकता है, friction kinetic हो, तो चेक करते हैं एक बार, तो यहां पर normal लगेगा, downward weight होगा, 60 newton तक G की value टेन ले लिए भी और पीछे की और static friction assume कर लिए, तो normal की value 60, इसका मदब static maximum की value हो सकती है, mu n के बराबर, mu की value है 0.6 into 60, तो यह आगया 36 newton तक, तो static maximum 36 newton तक हो सकता है, आगे की और force 24 लगा, 24 minus static equals 0 कहीं नहीं जा रहा है, static मानने का मदब, तो static friction force 24 newton लगेगा, अगर यह rest में है तो, और यह बता रहा है कि range 36 तक, तो 36 तक तो लग सकता ही है, तो 34 ही है, range के अंदर अंदर है, इसका मदब friction force लग रहा है यहां पर 24 newton, ठीक है, तो इसी के साथ अपना paper यह complete होता है, तो आगे वाले papers के लिए best of luck, thank you.